जीता हुआ टेस्ट मैच इंग्लैंड से हारने के बाद कप्तान रोहित शर्मा पूरी तरह भड़क उठे। बता दिया हार का बड़ा कारण क्या था। और दोस्तों, भारत की टीम की सबसे बड़ी गलती भी उन्होंने बता दी। और दोस्तों, उन्होंने ये भी बता दिया कि हम ये मुकाबला पूरी तरह जीत रहे थे, लेकिन कैसे हमारे हाथ से एकदम से ये मुकाबला फिसल गया और हम ये जीता हुआ मुकाबला हार गए। जी हाँ दोस्तों, भारत की टीम जहाँ पहला टेस्ट मैच आराम से जीत रही थी इंग्लैंड के खिलाफ, लेकिन दोस्तों, भारत की टीम ने दूसरे इनिंग में इतनी खराब प्रदर्शन किया कि इसके बाद उनके हाथ से मैच फिसलता चला गया। जहाँ दोस्तों, पहले टेस्ट मैच में इंग्लैंड ने टॉस जीतते ही बल्लेबाजी करते हुए अपनी पहली पारी में 246 रन बना दिए थे, लेकिन दोस्तों भारत की टीम ने 420 रन बनाकर पहली पारी में ही 190 रनों की बड़ी बढ़त बना ली थी। और दोस्तों इस बड़ी बढ़त को देखकर साफ लग रहा था कि यहाँ से अब इंग्लैंड की टीम ये मुकाबला तो किसी भी हालत में नहीं जीतेगी। लेकिन दोस्तों जब इंग्लैंड की टीम दूसरी इनिंग में बल्लेबाजी करने उतरी तो फिर दोस्तों ओली पोप ने पूरी तरह भारत को धोखे रख दिया। और दोस्तों भारत की गेंदबाजी की उन्होंने एक के बाद एक धज्जियाँ उड़ा दी और एक सौ छियानवे रनों की शानदार पारी खेल दी, जिस वजह से दोस्तों इंग्लैंड ने दूसरी इनिंग में 436 रन बना दिए थे। और दोस्तों अब भारत को ये पहला टेस्ट मैच जीतने के लिए 231 रन बनाने थे। जहां दोस्तों भारत को अगर ये मुकाबला जीतना था तो फिर दोस्तों भारत की ओपनिंग पार्टनरशिप भी कम से कम 100 रन से ज्यादा की होनी चाहिए थी। और दोस्तों भारत की ओपनिंग पार्टनरशिप ही 42 रन के अंदर सिमट गई और इसके बाद जो विकेट गिरने का सिलसिला जारी रहा। इसके बाद भारत की टीम केवल 202 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। और दोस्तों इंग्लैंड ने 28 रनों से ये मुकाबला जीतकर इस पांच मैचों की टेस्ट सीरीज में एक जीरो की बड़ी बढ़त बना ली। ऐसे में दोस्तों इस टेस्ट मैच में ओली पोप के शानदार प्रदर्शन के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। जहां दोस्तों ओली पोप की वजह से ही इंग्लैंड की टीम ने 231 रनों की बड़ी बढ़त बनाई थी और इस वजह से ओली पोप के शानदार प्रदर्शन के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। जहां दोस्तों रोहित शर्मा ने हार के बाद कहा कि जहां हम पहले इनिंग में इंग्लैंड से कहीं ज्यादा आगे थे, हमारे पास 190 रनों की बड़ी बढ़त थी, लेकिन इंग्लैंड के बल्लेबाजों ने कमाल का प्रदर्शन करा, खास करके ओली पोप ने जिन्होंने लगभग 200 रन बना दिए थे। लेकिन दोस्तों रोहित शर्मा ने यह भी कहा कि हमारी गेंदबाजी और बल्लेबाजी दूसरे इनिंग में बेहद ही खराब नजर आई, जहां गेंदबाजों ने भी काफी ज्यादा रन लुटाए और हमारा बल्लेबाज भी अधिक रन नहीं बना पाए, जिस वजह से हम ये मुकाबला हार गए। जहां हम ये मुकाबला आराम से जीत रहे थे और टेस्ट मैच में शुरुआती बढ़त बनाना काफी अच्छी बात होती है, लेकिन रोहित ने यह भी माना कि हमारी टीम दूसरी इनिंग में उस मौके को पूरी तरह भुना नहीं पाई और जीता हुआ टेस्ट मैच हमारे हाथ से निकल गया। और दोस्तों रोहित शर्मा पूरी तरह हताश दिख रहे थे।
इस हार के बाद, जहाँ दोस्तों रोहित शर्मा ने यह भी बता दिया कि हमारी हार की सबसे बड़ी वजह यही रही कि बल्लेबाजों ने इस मुकाबले में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया और दोस्तों बल्लेबाजी भारत की पूरी तरह बिखरी हुई दिखाई दी। ऐसे में दोस्तों एक बार फिर से भारत की टीम के ऊपर सवाल खड़े होने लग गए हैं कि क्या भारत के बल्लेबाज कुछ ज़्यादा ही युवा हैं? क्या फिर से चेतेश्वर पुजारा और रहाणे की टीम में वापसी होगी? और दोस्तों ऐसे में आपको क्या लगता है, पहली हार के बाद ये सारे सवाल उठाना ठीक है कि नहीं? आप अपनी कीमती राय में नीचे कमेंट में ज़रूर बताएँ।